नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel knowledge point PCM में। आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रश्नावली 8.3 का कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा साथियों। तो आप लोग को वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है और बहुत ही शानदार तरीके से मैं इस प्रश्नावली को समझाऊंगा, एक एक प्रश्न बहुत बेहतरीन तरीके से समझाऊंगा। तो वीडियो आप लोग शुरू से अंत तक देखते जाइएगा और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और जो भी नए दोस्त हैं, क्लास टेंथ के जो भी विद्यार्थी हैं, आप लोग उन सभी के पास वीडियो को ज़रूर शेयर कर दिया कीजिए साथियों। इतना इतना आप लोग कर दिया कीजिए ताकि जो भी स्टूडेंट हैं, जो भी कोचिंग नहीं कर पाते हैं, कम से कम वो अपनी पढ़ाई तो कर सकते हैं साथियों। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम। हमारा पहला प्रश्न कहा गया साथियों, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो यानी कि अब एक एक प्रश्न मैं नोट करता जाऊंगा और हल करता जाऊंगा, देखते जाइएगा आप लोग। तो साथियों, प्रश्नावली के प्रश्न को हल करने से पहले आप इसके कुछ महत्वपूर्ण फार्मूले जान लीजिए। तो ये हैं साथियों इस प्रश्नावली के फार्मूले। सबसे पहले इन फार्मूले का आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद मैं आप इसे आप लोग को समझाता हूँ। साथियों देखिए, यहाँ पर हमें जब भी कोई त्रिकोणमितीय अनुपात को बदलना होगा तो अगर हम उसको 90 में और माइनस में चेंज करेंगे तो 90 माइनस थीटा में हमारा वो इस प्रकार से चेंज होता जाएगा। जैसे पहला है साइन 90 माइनस थीटा, यानी कि अगर साइन को 90 में बदलेंगे तो कॉस थीटा हो जाएगा। साथियों ये यहाँ पर मैं आपको फार्मूला डायरेक्ट बता रहा हूँ, इसका एक जो है ग्राफ के माध्यम से ये चीज़ बताया जाता है। तो मैं इसका जो है ग्राफ वाला वीडियो एक दिन बता बता बना, अलग से बना दूंगा। आज केवल फार्मूले को आप लोग डायरेक्ट जो है फार्मूले के माध्यम से प्रश्न को हल करना सीखिए। तो साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा, कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर साइन थीटा, टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा, उसके बाद कॉसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर सेक थीटा, सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉसेक थीटा, उसके बाद साथियों कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर टेन थीटा। ये सूत्र होता है। तो आपको इधर के फार्मूले याद हो गए होंगे। अब इधर के फार्मूले देखिए, यहाँ पर अनुपात के हिसाब से साइन थीटा बराबर एक बटे कोसेक थीटा, कॉसेक थीटा बराबर एक बटे साइन थीटा, ये सूत्र हो जाता है। उसके बाद अगर कॉस में आते हैं तो कॉस थीटा बराबर एक बटे सेक थीटा, सेक थीटा बराबर एक बटे कॉस थीटा होता है। उसके बाद टेन थीटा बराबर एक बटे कॉट थीटा, कॉट थीटा बराबर एक बटे टेन थीटा। कॉट और टेन के ये दो फार्मूले हैं, उसके बाद दो फार्मूले और भी होते हैं। टेन थीटा बराबर साइन बटे कॉस थीटा, कॉट थीटा बराबर कॉस बटे साइन थीटा, एक दूसरे का उल्टा होता है। आशा करते हैं कि आप सभी लोग ये फार्मूला नोट कर लिए होंगे। अब साथियों इस प्रश्नावली में यही फार्मूले यूज करना है हमें, हम लोग को। चलिए, साथियों यहाँ पर ये प्रश्न है, इसका मान निकालना है। अब इस प्रश्न को किस तरीके से हल करना है तो आप लोग को क्या करना है, देखिए हमें यहाँ पर एक त्रिकोणमितीय अनुपात को बदल करके एक के बराबर लाना है। तो यहाँ पर एक को अगर हम बदलते हैं, मान लिया जाए कि साथियों हम चाहे ऊपर वाले को बदल करके नीचे वाले के बराबर लाएं हम, या फिर चाहे नीचे वाले को बदल करके ऊपर वाले के बराबर लाएं, माने किसी एक को बदल करके हमें एक के बराबर लाना है। तो अगर हम ऊपर वाले को बदल लेते हैं तो ऊपर हम लिखेंगे साइन नब्बे माइनस, अब ये बताइए नब्बे में से कितना हम घटाएं कि यहाँ पर साथियों हमारा जो है अट्ठारह अंश आ जाए। तो नब्बे में से अगर हम बहत्तर अंश घटा दें तो हमारा अट्ठारह अंश आ जाएगा। उसके बाद में बटे बटे में कॉस बहत्तर, इसको आप सेम लिख देंगे क्योंकि अब इसको बदल करके इसके बराबर आप ला रहे हैं। तो अब अगर आप इसे आगे हल करते हैं साथियों तो आपको मिलेगा, अब ये देखिए साइन नब्बे माइनस थीटा, नब्बे की जगह पे नब्बे, थीटा की जगह पे बहत्तर अंश लिख गया। तो साइन नब्बे माइनस थीटा कॉस थीटा होता है, लेकिन थीटा के जगह यहाँ थीटा रहता था तो थीटा लिखा जाता है, यहाँ पर बहत्तर है तो बहत्तर लिखा जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा कॉस बहत्तर बटे कॉस बहत्तर, इस प्रकार से आ जाएगा। अब साथियों कॉस बहत्तर कॉस बहत्तर ये समान समान है तो कट जाएगा, तो आपका आंसर एक आ जाएगा। ये इस प्रश्न का है हल साथियों। तो इस तरीके से आप लोग को प्रश्न का हल बनाना है। अब चलिए हम लोग प्रश्न नंबर दूसरे पे चलते हैं। तो साथियों दूसरा प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। साथियों यह रहा प्रश्न नंबर दूसरा। दूसरे प्रश्न में दिया टेन छब्बीस अंश बटे कॉट चौंसठ अंश, इसका भी मान निकालना है। तो इसका आंसर एक आ गया, इसका भी देखते हैं कितना आएगा। चलिए यहाँ पर किसी एक को बराबर किसी एक के बराबर लाना है बदल करके। तो चलिए किसी एक के मान को हम बदल लेते हैं, तो हम टेन वाले को बदल लेते हैं, आप कॉट की को भी बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम टेन को बदलेंगे तो हम टेन की जगह पे लिखेंगे नब्बे माइनस, अब ये बताइए साथियों हम नब्बे में से कितना घटाएं कि छब्बीस आ जाए। तो नब्बे में से अगर हम चौंसठ घटा देते हैं तो हमारा छब्बीस आ जाएगा। उसके बाद में बटे में कॉट चौंसठ अंश है तो चौंसठ लिख देता हूँ। आगे बढ़ते हैं तो टेन नब्बे माइनस थीटा, अब टेन नब्बे माइनस थीटा कॉट थीटा का सूत्र होता है, तो यहाँ पर हमारा काट चौंसठ अंश हो जाएगा, काट चौंसठ अंश बटे में कॉट चौंसठ अंश हो जाएगा साथियों। कॉट चौंसठ काट चौंसठ कट जाएगा तो आपका फाइनली आंसर एक आ जाएगा। तो इस प्रश्न का भी हल का आंसर एक ही आएगा। अब चलते हैं हम लोग प्रश्न नंबर तीसरे पे साथियों। तो तीसरा प्रश्न देखते हैं क्या दिया गया है। साथियों ये रहा प्रश्न नंबर तीसरा, इसे भी हल करके मान निकालना है। चलिए देखते हैं किस तरीके से हल होगा। यहाँ भी किसी एक को बदल लीजिए, तो मैं सेक को बदल लेता हूँ, तो यहाँ पर लिखूंगा सेक। अब साथियों ये बताइए आप लोग, यहाँ पर सेक को कोसेक में बदलने के लिए क्या लिखना पड़ेगा, सेक नब्बे माइनस, अब ये बताइए नब्बे में से कितना घटाएं साथियों कि ग्यारह आ जाए, तो उन्यासी घटा दीजिए, तो उन्यासी घटाएंगे तो ग्यारह आ जाएगा, बटे में कॉसेक उन्यासी है, कॉसेक उन्यासी लिख देंगे, बराबर सेक नब्बे माइनस थीटा, तो सेक नब्बे माइनस थीटा का सूत्र कॉसेक थीटा होता है, लेकिन थीटा के जगह पे उन्यासी लिखा है तो यहाँ पर कॉसेक उन्यासी अंश लिखा जाएगा, बटे में कॉसेक उन्यासी, कॉसेक उन्यासी उन्यासी कट जाएगा, एक आंसर आ जाएगा। तो यही था इस प्रश्न का हल साथियों। आशा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रश्न का हल समझ गए होंगे। अब हम लोग चलते हैं प्रश्न नंबर हमारा साथियों एक में तीन प्रश्न दिया गया था, मैंने तीनों प्रश्न को हल कर दिया। अब दूसरे प्रश्न में चलते हैं तो इसमें चार प्रश्न दिया गया है, तो चलिए चार प्रश्न को हल करते हैं, इसमें भी मान निकालना है। अब साथियों इसमें भी मान निकालना है तो चलिए हल करते हैं। इसमें भी आपको किसी एक का बदलना है, जैसे आप लोग इनमें से किसी एक का बदल करके एक को बराबर लाते थे, उसमें ऐसे इसी प्रकार इसमें भी साथियों चाहे आप इसको बदल कर इसके बराबर लाइए या फिर इसको बदल कर इसके बराबर लाइए। तो साथियों मैं कॉस को बदल लेता हूँ और साइन के बराबर लाऊंगा। तो इसको बदलने के लिए मैं इसको लिखूंगा कॉस नब्बे माइनस, अब ये बताइए साथियों कि नब्बे में से कितना घटाएं कि अड़तालीस हो जाए। तो साथियों अगर हम यहाँ पर, तो साथियों मैं इसे बदल लेता हूँ, तो यहाँ पर लिखूंगा नब्बे, अब अड़तालीस लाने के लिए हमें बयालीस घटाना पड़ेगा साथियों। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बयालीस अंश, इस प्रकार मैं बयालीस लिख दिया हूँ। अब उसके बाद माइनस साइन बयालीस लिखा तो साइन बयालीस लिखा रहेगा इस प्रकार से। तो अब ये चेंज होगा आपका कॉस नब्बे माइनस थीटा के रूप में। तो कॉस नब्बे माइनस थीटा साइन थीटा होता है साथियों। तो यहाँ पर थीटा की जगह पे बयालीस है तो यहाँ पर साइन बयालीस लिखा जाएगा, साइन बयालीस अंश, उसके बाद माइनस साइन बयालीस अंश, इस प्रकार से लिखा जाएगा। अब साथियों आपका साइन बयालीस माइनस का साइन बयालीस प्लस का कट जाएगा तो आपका आंसर जीरो आ जाएगा। तो साथियों ये यही इसका मान होगा, जीरो होगा इसका। अब चलिए प्रश्न नंबर दूसरा देखते हैं, दूसरा प्रश्न क्या दिया गया है। अब साथियों मैं क्या करता हूँ देखते हैं, दूसरे प्रश्न में कॉसेक इकतीस माइनस सेक उनसठ अंश दिया गया है, इसका भी मान निकालना है। तो इसे हम क्या करते हैं, आगे वाले को बदल लेते हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कॉसेक को सेक के बराबर लाने के लिए कॉसेक नब्बे माइनस उनसठ अंश कर देता हूँ और आपका माइनस सेक उनसठ अंश लिखा गया है।
उनसठ अंश मैं लिख देता हूँ। अब कॉसेक नब्बे माइनस थीटा, देखिए कॉसेक नब्बे माइनस थीटा सेक थीटा होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा सेक उनसठ अंश माइनस सेक उनसठ अंश। ये सेक उनसठ अंश माइनस का प्लस का कैंसिल हो जाएगा, तो ये आपका आंसर जीरो हो जाएगा। आशा करते हैं कि आप सभी लोग प्रश्न का हल समझ गए होंगे। अब चलते हैं प्रश्न नंबर तीसरा देखते हैं। ये है प्रश्न नंबर तीसरा साथियों। इस प्रश्न को इस तरीके से हल किया जाएगा। यहाँ पर पहले प्रश्न को देख लीजिए किस तरीके से दिया गया है। यहाँ पर दिया गया है साइन बहत्तर प्लस कॉस अट्ठारह। ये थोड़ा अलग तरीके से स्टूडेंट जो है ये लिखा गया है प्रश्न। एक मिनट, ब्रैकेट यहाँ पर लगाया गया है। तो अब आप लोग उसके बाद दूसरे ब्रैकेट में दिया गया है साइन बहत्तर माइनस कॉस अट्ठारह अंश। तो इस प्रश्न को थोड़ा इस तरीके से हल किया जाएगा, ध्यान से समझना आप लोग। यहाँ पर साथियों मैं साइन को बदल लेता हूँ, तो साइन बहत्तर की जगह पे मैं लिख देता हूँ, साइन को कॉस के बराबर लाएंगे और इसमें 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 भी साइन को कॉस के बराबर लाएंगे। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ साथियों साइन नब्बे माइनस अट्ठारह अंश। अब साथियों बहत्तर में से जो है जब बहत्तर नब्बे में से अट्ठारह घटाएंगे तो हमारा बहत्तर अंश आ जाएगा, ये हमारा ब्रैकेट में हो जाएगा। प्लस कॉस अट्ठारह अंश, इसको आप इसी प्रकार से रहने दीजिए। अब यहाँ पर आप बड़ा ब्रैकेट भी लगा सकते हैं। उसके बाद दूसरे ब्रैकेट में है, यहाँ पर भी आप वही काम कर लीजिए साथियों। यहाँ पर लिखेंगे साइन बहत्तर की जगह पे आप लिखेंगे नब्बे माइनस अट्ठारह अंश साथियों, इस तरीके से। उसके बाद माइनस कॉस अट्ठारह अंश लिखा है तो कॉस अट्ठारह अंश आप रहने दीजिए इसको। अब यहाँ साइन नब्बे माइनस थीटा बदलेगा तो कॉस थीटा हो जाएगा, तो यानी कि यहाँ पर कॉस अट्ठारह अंश हो जाएगा प्लस कॉस अट्ठारह अंश हो जाएगा। दूसरे ब्रैकेट में साइन नब्बे माइनस थीटा, तो यहाँ पर भी कॉस अट्ठारह अंश आ जाएगा, माइनस कॉस अट्ठारह लिखा है, कॉस अट्ठारह अंश लिख दिया गया। अब साथ ही ये आपका सूत्र लिखा है, देखिए यहाँ पर सूत्र लिखा है आपका ए प्लस बी एक ब्रैकेट में, ए माइनस बी एक ब्रैकेट में, तो इसको आप लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर अट्ठारह अंश माइनस कॉस स्क्वायर अट्ठारह अंश, A plus B A minus B, यानी कि सूत्र आपका जो होता है ए, ए प्लस बी एक ब्रैकेट में, ए माइनस बी एक ब्रैकेट में, बराबर A square minus B square, तो वो आपका सूत्र बन गया। अब यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, बराबर आपका जीरो आंसर आ जाएगा। साथियों प्रश्न नंबर तीसरा था, आशा करते हैं आप सभी लोग प्रश्न नंबर तीसरे का हल भी समझ गए होंगे।
प्रश्न नंबर तीसरा चौथा रहा साथियों, इस प्रश्न में क्या करना है, एक को बदल करके हल करना है। चलिए क्या करते हैं, इसमें आप लोग जानते हैं कि पहले सूत्र को देख लीजिए। इसमें सेक को बदलेंगे तो सेक सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर कोसेक थीटा, और इसमें साइन को बदलेंगे तो साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा। इसी के आधार पर बदल लेते हैं साथियों। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा, यहाँ पर लिखेंगे साथियों सेक नब्बे माइनस ट्वेंटी डिग्री बटे में कॉसेक ट्वेंटी डिग्री, यानी कि कोसेक बीस अंश प्लस साइन नब्बे माइनस इकतीस इकतीस अंश बटे कॉस इकतीस अंश। इस तरीके से हमारा हो जाएगा साथियों। अब सेक नब्बे माइनस थीटा कॉसेक थीटा हो जाएगा, साइन नब्बे माइनस थीटा साथियों कॉस थीटा हो जाएगा। अब देखिए नब्बे में से इकतीस घटाएंगे तो आपका उनसठ आ जाएगा और नब्बे में से बीस घटाएंगे तो सत्तर आ जाएगा। अब ये बदलेगा जब साथियों तो यहाँ पर आप लिख लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं कॉसेक कॉसेक बीस अंश बटे कॉसेक बीस अंश प्लस इसको लिख सकते हैं कॉस कॉस इकतीस अंश कॉस इकतीस अंश बटे कॉस इकतीस अंश। साथियों कॉस से कॉस, कॉसेक से कॉसेक ये कट जाएगा तो आपका साथियों यहाँ पर बचेगा, यहाँ पर एक बचा प्लस यहाँ पर कुछ नहीं तो एक बचा, तो एक एक जुड़ेगा तो आपका टोटल आंसर दो आ जाएगा साथियों। तो ये ये रहा इस प्रश्न का हल। आशा करते हैं कि आप सभी लोग प्रश्न नंबर चार भी समझ गए होंगे। तो साथियों इस प्रश्न में आपको जो है प्रश्न नंबर दूसरे में चार प्रश्न दिया गया था, मैंने चारों प्रश्न का हल आप सभी को बता दिया। अब चलते हैं हम लोग प्रश्न नंबर तीसरे पे साथियों। साथियों प्रश्न नंबर तीसरा है, एक बार मैं आप लोग को बुक से दिखा दूं प्रश्न नंबर कितना दिया गया है। साथियों एक बार आप लोग प्रश्न नंबर तीसरे में देखिए, एक दो तीन प्रश्न इसमें भी दिए गए हैं, तीनों प्रश्न का मान निकालना है। चलिए प्रश्न को हम लोग हल करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने लिखा गया है साथियों, आप लोग देख सकते हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। अब इसको किस तरीके से हल करके मान निकालना है तो आप लोग को समझना है ध्यानपूर्वक। अब साथियों हम लोग इस प्रश्न को हल करेंगे तो लिखेंगे, देखिए सबसे पहले आपको इसमें से एक को बदल लेना है और इसमें से एक को बदल लेना है। तो किस प्रकार बदलेंगे, यहाँ पर कॉस को बदलेंगे तो कॉस, अब साथियों यहाँ पर देखिए कॉस को कॉस बावन लाने के लिए यहाँ पर आपको लिखना, बावन के बराबर लाने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे कॉस नब्बे माइनस, अब साथियों अगर आप बावन में से अड़तीस नब्बे में से बावन घटा देंगे तो आपका अड़तीस आ जाएगा, यानी कि इसलिए हम कॉस नब्बे माइनस बावन लिख दिया है। अब कॉस नब्बे माइनस बावन बदलेगा तो कॉस अड़तीस ही हो जाएगा। इस प्रकार से उसके बाद साथियों जो दूसरा लिखा गया इसको आप ऐसे रहने दीजिए, कॉस बावन अंश माइनस, इसमें भी एक बदल लीजिए तो यहाँ पर आप लिखेंगे साइन नब्बे माइनस बावन, जब बावन में से आप नब्बे में से बावन घटाएंगे तो अड़तीस आ जाएगा। उसके बाद इंटू इंटू साइन बावन, साइन बावन है तो बावन आप लिख दीजिए। इस प्रकार से इसको आप चेंज कर लेंगे। कॉस नब्बे माइनस थीटा साथियों साइन थीटा हो जाएगा, तो साइन यहाँ थीटा के जगह पे बावन लिखा तो साइन बावन अंश हो जाएगा। उसके बाद साथियों यहाँ पर साइन बावन अंश, एक मिनट, बावन अंश, उसके बाद कॉस बावन है तो कॉस बावन लिख दीजिए, कॉस बावन अंश माइनस साइन नब्बे माइनस थीटा कॉस थीटा हो जाएगा साथियों, यानी कि कॉस बावन अंश हो जाएगा, कॉस बावन अंश इंटू साइन बावन अंश, इस प्रकार से हो जाएगा। अब साथियों इधर देखिए, साइन बावन कॉस बावन, यानी कि इधर भी बावन बावन दोनों है, साइन कॉस है, और इधर भी कॉस बावन साइन बावन, यानी साइन बावन कॉस बावन इधर भी है, और इधर वाला वैल्यू माइनस में है और इधर वाला वैल्यू प्लस में है, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो आपका फाइनली आंसर जो आएगा वो आ जाएगा जीरो आंसर साथियों। तो ये है इस प्रश्न का हल। अब चलते हैं दूसरे प्रश्न। तो साथियों ये रहा प्रश्न नंबर दूसरा। इस प्रश्न को भी हमें हल करना है, मान निकालना है हल करके। तो इस प्रश्न को किस तरीके से हल किया जाएगा ध्यानपूर्वक आप लोग को समझना है। इसमें भी वही काम करना है, चेंजिंग करना है। एक वैल्यू इधर वाले का चेंज करेंगे, एक वैल्यू इसमें से चेंज करेंगे। तो इसमें से साइन को चेंज कर लेता हूँ, इसमें से कॉस को चेंज कर लेता हूँ। तो देखिए मैं क्या लिखता हूँ, साइन यहाँ पर नब्बे माइनस साथियों नब्बे में से अगर आप जो है बयालीस घटाएंगे तो अड़तालीस आ जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर आप बयालीस अंश लिख देंगे, इंटू सेक बयालीस है तो सेक बयालीस आप लिख दीजिए। तो अब यहाँ पर सेक बयालीस है, इसको ऐसे लिख दीजिए, प्लस अब इसको भी इसमें से भी एक बदल लीजिए, तो यहाँ पर कॉस नब्बे माइनस, अब साथियों अगर नब्बे में से बयालीस घटाएंगे तो अड़तालीस आ जाएगा। उसके बाद कॉसेक बयालीस अंश, तो बयालीस अंश लिख दीजिए आप। अब आप क्या करेंगे, साइन नब्बे माइनस थीटा कॉस थीटा हो जाएगा, यानी यहाँ कॉस बयालीस अंश हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर सेक बयालीस है, यहाँ पर कुछ नहीं है तो गुणा छिपा है, सेक बयालीस हो जाएगा प्लस यहाँ पर कॉस नब्बे माइनस थीटा साइन थीटा हो जाएगा, तो साइन बयालीस अंश हो जाएगा। उसके बाद इंटू यहाँ पर कुछ नहीं तो गुणा छिपा है, कॉसेक बयालीस है तो बयालीस अंश लिख देंगे। अब क्या करना है साथियों, यहाँ पर आपको इसमें से ये सूत्र लगाना है। अब ये सूत्र का प्रयोग आ गया जो इस तरफ मैं सूत्र बताया था आप लोग को।
कॉस थीटा बराबर यानी कि देखिए कॉस थीटा बराबर एक बटे सेक थीटा होता है और उसके बाद साइन थीटा बराबर एक बटे कॉसेक थीटा होता है। तो मैं यहाँ पर सूत्र रख रहा हूँ, यहाँ पर सूत्र रखता हूँ। अब देखिए चूँकि थीटा के जगह पे बयालीस अंश लिखा है तो आप यहाँ पर थीटा के रूप में लिखा है तो आप जो है जिस प्रकार कोड लिखा है उस प्रकार कोड लिख कर लिखेंगे। तो कॉस थीटा बराबर एक बटे सेक थीटा, तो यहाँ पर एक बटे सेक बयालीस अंश, उसके बाद गुणे सेक बयालीस अंश, इसको ऐसे रहने दीजिए, प्लस साइन थीटा बराबर साथियों एक बटे कॉस कॉसेक थीटा, तो यहाँ पर थीटा के जगह पे बयालीस अंश तो कॉसेक बयालीस अंश हो जाएगा, गुणे कॉसेक बयालीस अंश रहने दीजिए, कॉसेक बयालीस से कॉसेक बयालीस, सेक बयालीस से सेक बयालीस, वन प्लस वन यही बचा आपका, इसको जोड़ेंगे तो आपका आंसर टू हो जाएगा। ये प्रश्न नंबर दूसरे का हल है साथियों, आशा करते हैं कि आप सभी लोग समझ गए होंगे। उसके बाद चलते हैं प्रश्न नंबर तीसरे पे। ये है साथियों प्रश्न नंबर तीसरा, यानी कि तीसरे का तीसरा, ये तीसरे का तीसरा प्रश्न है साथियों। चलिए इस प्रश्न को भी हम लोग हल करेंगे, मान निकालते हैं। इसमें पहले एक को बदलेंगे और इसमें से एक को बदलेंगे, इसमें से भी एक को बदलेंगे। तो यहाँ पर बदलने के लिए अब मैं क्या करता हूँ, बदल कर लिखता हूँ। यहाँ पर लिखेंगे साइन नब्बे माइनस, अब साथियों अगर बीस घटाएंगे तो सत्तर आ जाएगा, बटे में कॉस बीस है तो कॉस बीस रहने दीजिए, प्लस इसको भी बदल लीजिएगा, कॉसेक नब्बे माइनस नब्बे में से सत्तर घटाएंगे तो साथियों बीस आ जाएगा, बटे में सेक बीस, सेक सत्तर अंश लिखा गया तो सेक सत्तर रहने दीजिए, माइनस दो गुणे, अब इसमें से भी, भी एक बदल लीजिए, तो इसमें से एक आप जो है कौन सा बदलेंगे, कॉस को बदल लीजिए। तो कॉस यहाँ पर साथियों जो है आप लिखेंगे नब्बे माइनस, अब देखिए नब्बे में से अगर आप बीस घटाएंगे तो सत्तर आ जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर बीस लिखेंगे। उसके बाद कॉसेक बीस लिखा गया है, इसको ऐसे रहने दीजिए, कॉसेक बीस अंश। इस प्रकार से मैंने इसको चेंज कर लिया है साथियों। थोड़ा आप इसको जूम आउट करके देख लीजिएगा, मैं यहाँ पर बढ़ा कर दिखा देता हूँ। अब देखिए साइन नब्बे माइनस थीटा कॉस थीटा हो जाएगा, तो यानी कि कॉस बीस अंश बटे कॉस बीस अंश प्लस कॉस कॉसेक नब्बे माइनस थीटा सेक थीटा हो जाएगा, तो सेक सेक साथियों यहाँ पर सत्तर अंश हो जाएगा, सेक सत्तर अंश बटे सेक सत्तर अंश हो जाएगा, माइनस दो गुणे कॉस नब्बे माइनस थीटा। साथियों कॉस नब्बे माइनस थीटा का सूत्र क्या होता है आप लोग देखिए यहाँ पर, कॉस नब्बे माइनस थीटा का साइन थीटा होता है। तो यहाँ पर साइन बीस अंश इंटू कॉसेक बीस है, कॉसेक बीस अंश लिख दीजिएगा। कॉस बीस से कॉस बीस, सेक सत्तर से सेक सत्तर कट जाएगा। यहाँ पर वन प्लस वन, वन यहाँ भी वन यहाँ पे भी, माइनस दो गुणे साइन, अब एक मिनट, साइन थीटा बराबर इधर देखिए एक बट्टे कॉसेक थीटा होता है, तो यहाँ पर साइन की जगह पे एक बट्टे कॉसेक थीटा की जगह पे बीस अंश, बीस अंश लिख दिया, इंटू कॉसेक बीस अंश से बीस अंश कर दिया। कॉसेक बीस से कॉसेक बीस कट जाएगा साथियों। यहाँ पर वन प्लस वन जुड़ेगा तो टू, और दो का गुणा वन में होगा तो माइनस टू, तो दो माइनस दो हो जाएगा। अब साथियों दो में से दो जाएगा तो यानी कि जीरो आंसर आ जाएगा। तो बस यही इस प्रश्न का हल था साथियों। तो आज के इस वीडियो में मैंने आप लोग को प्रश्न संख्या जो है साथियों एक से लेकर तीन तक के हल बताया। तो अगले वीडियो में फिर आपको बताएंगे चार, चार से लेकर जो है नेक्स्ट जहाँ तक हो सकेगा कोशिश करेंगे साथियों। तो वीडियो कैसा रहा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत साथियों।